हेलो दोस्तों, let's play Barbie में आप सभी का स्वागत है। चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। यहाँ पर सारे बच्चे खेल रहे हैं। <laughs> चलो अच्छा हुआ मैं मुन्नी को यहाँ पर लेके आ गई हूँ, सारे बच्चों के साथ खेल रही है। अब तो ये मुझे बिल्कुल भी परेशान नहीं करेगी। अरे हाँ बिंदिया, चलो अच्छा तुम मुन्नी को भी लेके आ गई। वैसे नर्स दीदी आने वाली है बच्चों को सुई लगाने के लिए पोलियो की। अरे हाँ पिंकी, तुम एकदम सही कह रही हो, बच्चे तो बड़े मजे से खेल रहे हैं, इन्हें तो पता भी नहीं कि डॉक्टर जी आने वाली है इन्हें सुई लगाने के लिए।
मम्मा डूडू, मम्मा डूडू, मम्मा डूडू।
अरे ये मुन्नी भी ना जब देखो दुद्धू दुद्धू करती रहती है। हाँ नहीं तो खेलती कम है, दुद्धू ज्यादा मांगती है ये लड़की भी ना। <laughs>
अरे मुन्नी ना एक नंबर की भुक्खड़ है, अभी तो इसने मम्मा का दूध पिया था, फिर से दूध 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 कर रही है। ठीक है चलो मुन्नी, मैं तुम्हारे मम्मा के पास छोड़ के आती हूँ, चलो जल्दी से। ये लीजिए आंटी। अरे आंटी देखिए मुन्नी फिर से दूध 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 कर रही है, लीजिए दूध पिला दीजिए इसे, ठीक है ना।
अरे लड़की भी ना मुझे थोड़ी देर शांति से बैठने भी नहीं दे रही। आ जाओ मेरी गोद में जल्दी से। कितना ज्यादा मुन्नी तुम्हें भूख लगता है, अभी तो मैंने तुम्हें दूध पिलाया था, फिर से तुम्हें भूख लग गया। तुम्हें खेलना चाहिए था बच्चों के साथ। <laughs> देखो तो कैसे हंस रही है। अच्छा ठीक है, मैं पिला देती हूँ तुम्हें थोड़ी देर। हाँ अरे हाँ, डॉक्टर जी भी आने वाली है। चलो मैं मुन्नी को पोलियो की सुई लगा देती हूँ, इसे बिल्कुल भी बीमार नहीं होगी पूरे साल। <laughs> क्यों पिंकी? अरे बिंदिया थोड़ा धीरे बोलो, नहीं तो बच्चे भाग जाएंगे, नहीं सुई लगवाएंगे। चलो ये रहा पिंकी का घर। अरे ये क्या, यहाँ पर तो ढेर सारे बच्चे हैं, अब हमें तो गांव में पूरे घूमना भी नहीं पड़ेगा। <laughs> सारे बच्चों को यहीं सुई लगा देंगे। क्यों नर्स, मैं सही कह रही हूँ ना? और हाँ, हम तो बच्चों के लिए चॉकलेट भी लेके जा रहे हैं, इसलिए बच्चे अच्छे से सुई लगाएंगे, बिल्कुल भी परेशान नहीं करेंगे हमें। अरे हाँ डॉक्टर, आप एकदम सही कह रही हैं, हम बच्चों को चॉकलेट का लालच देके उन्हें सुई लगा देंगे। <laughs> अरे हाँ ये बात तो सही है। चलो चलो जल्दी चलो, नहीं तो वो हमें देखकर ही भाग जाएंगे। आज तो हम सारे बच्चों को सुई लगाएंगे पोलियो की। <laughs> गुड आफ्टरनून बच्चों। अरे ये क्या, ये तो सुई लगाने वाले डॉक्टर जी हैं, ये यहाँ पर क्यों आ रही हैं? अरे अरे बुद्धू स्वीटी, ये हम सबको सुई लगाने के लिए आई हैं और किस लिए आई हैं? अरे अब हम क्या करें, हम तो भाग भी नहीं सकते हैं, बहुत ही बुरी तरीके से फंस गए हैं, बाप रे बाप। अरे नहीं नहीं, मुझे सुई से बहुत ही डर लगता है, मैं सुई नहीं लगवाऊंगी, नहीं लगवाऊंगी। हाँ नहीं तो।
<laughs> चलो मुन्नी, तुम्हारा पेट तो एकदम भर गया होगा ना, अब चलो जल्दी से पोलियो की सुई लगवा लो बेटा, ठीक है ना? और बिल्कुल भी मत रोना, नहीं तो तुम्हें चॉकलेट नहीं देंगी नर्स दीदी।
क्या बच्चों, तुम लोग तो सुई से डरते हो? हाँ नहीं तो। आइए डॉक्टर जी। अरे वाह डॉक्टर जी, आप तो बहुत ही अच्छे टाइम पे आई हैं, सारे बच्चे यहीं पर खेल रहे हैं। <laughs> अरे हाँ पिंकी, तुम सही कह रही हो, आज तो मैं सारे बच्चों को पोलियो की सुई लगाऊंगी। अरे वाह डॉक्टर जी, आप तो ढेर सारा चॉकलेट लेके आई हैं, पर ये किस लिए है बताइए हमें ज़रा। अरे बात ये है कि बच्चे चॉकलेट देखेंगे तो बिल्कुल भी जिद नहीं करेंगे सुई लगवाने में, आराम से लगवाएंगे। अरे वाह, ये आइडिया तो बहुत ही अच्छा है डॉक्टर जी, आइए जल्दी से देखिए, सारे बच्चे यहीं पर हैं। अरे हाँ ज़रा जल्दी चलिए, चॉकलेट पकड़े पकड़े तो मेरा हाथ दर्द करने लगा है। <laughs>
नहीं छुई नहीं, छुई नहीं।
अरे क्या हुआ मुन्नी, ये सुई से बिल्कुल भी नहीं डरते हैं। चलो बच्चों, अब कौन सबसे पहले सुई लगाएगा? जो सबसे पहले लगाएगा उसे ढेर सारा चॉकलेट मिलेगा। <laughs> चलो जल्दी से आ जाओ बच्चों, बताओ मुझे कौन सुई लगवाएगा, आ जाओ जल्दी से।
नहीं नहीं, मुझे नहीं इसे लगाओ,
अरे बाप रे, कितना बड़ा सुई है, मुझे नहीं लगवाना है, इसे
अरे नहीं नहीं, मुझे नहीं लगवाना है।
अरे नहीं, मुझे तो सुई से बहुत ही डर लगता है।
लगाओ। अरे नहीं नहीं मुझे नहीं लगवाना है, लगवाना।
अरे नहीं, मुझे नहीं।
अरे सारे बच्चे एक नंबर के डरपोक हैं। सबसे पहले मेरी मुन्नी सुई लगवाएगी क्योंकि मेरी मुन्नी बहुत ही बहादुर है। चलो मुन्नी बेटा जल्दी से सुई लगवा लो। <laughs> अरे वाह, ये छोटी सी बच्ची तो बिल्कुल भी नहीं डरती है सुई से। <laughs> चलो चलो मैं लगा देती हूँ सबसे पहले मुन्नी को, फिर उसे ढेर सारा चॉकलेट मिलेगा। <laughs> चलो मैं दवाई भर देती हूँ सुई में जल्दी से, फिर लगा दूंगी।
अरे ये तो सुई लगाने पे ही चॉकलेट देंगी। चलो मैं चुपके से ढेर सारा उठा लेता हूँ। <laughs> पता भी नहीं चलेगा इन सबको। <laughs> अरे वाह, ये सारे चॉकलेट तो बहुत ही टेस्टी दिख रहे हैं।
अरे राहुल, मैं सब देख रही हूँ।
अरे सॉरी डॉक्टर, सॉरी।
कोई बात नहीं, चलो मैं सबसे पहले मुन्नी को सुई लगा देती हूँ, उसके बाद तुम्हें लगाऊंगी राहुल। यहाँ पर डॉक्टर दवाई को सुई में भर रही होती हैं। चलो इतना तो काफ़ी होगा सारे बच्चों के लिए। <laughs> चलो चलो मुन्नी को उल्टा कर दो, उसके पिछवाड़े में सुई लगेगी। <laughs> अरे वाह मुन्नी बेटा, तुम तो बहुत ही ज़्यादा समझदार हो, आराम से बैठे रहो, कुछ नहीं होगा, आराम से, बस हो गया, बस हो गया। अरे हाँ बस हो गया है। <laughs> ये लो हो गया। अरे वाह, मुन्नी तो बिल्कुल भी नहीं रोई, ये तो बहुत ही ज़्यादा बहादुर है। और इन बच्चों को तो देखो कितना ज़्यादा डरपोक है। <laughs> मुझे तो हंसी आ रही है। <laughs> अरे वाह मुन्नी, तुम तो हंस रही हो। चलो इसी खुशी में मैं तुम्हें थोड़ा सा दूध और पिला देती हूँ, ठीक है ना?
ये मम्मी दूध, <laughs> मम्मी दूध।
अरे हाँ हाँ चलो भाई चलो, तुम भी ना। अरे अब कौन जाएगा सुई लगवाने? अरे चिंकी जाएगी, चिंकी सबसे आगे खड़ी है। अरे ये क्या, मुन्नी तो बिल्कुल भी नहीं रोई, लगता है दर्द नहीं हो रहा है। चलो सबसे पहले मैं ही सुई लगवा लेती हूँ, फिर सारे चॉकलेट मेरे हो जाएंगे। <laughs> चलो चलो मैं जाती हूँ सबसे पहले।
डॉक्टर जी मैं आ रही हूँ सुई लगवाने के लिए, मैं भी बिल्कुल भी नहीं डरती हूँ,
मुन्नी भी नहीं डरती है, मैं भी नहीं डरती हूँ। <laughs> शाबाश चिंकी बेटा, ये हुई ना बात। अब तो तुम्हें ढेर सारे चॉकलेट मिलेंगे, आराम से बैठे रहना और हाँ हाथ एकदम टाइट रखना। मैं जा रही हूँ सुई लगाने के लिए। ये बस बस हो गया हो गया, बिल्कुल भी मत रोना। <laughs>
<laughs> अली हाँ, तो बिल्कुल भी दर्द नहीं हो रहा।
चलो नर्स मुन्नी को ढेर सारा चॉकलेट दे दो, ठीक है ना। <laughs> ये तो बहुत ही प्यारी बच्ची है। अरे वाह भाभी, जरा देखिए तो सही, बच्चे कितने आराम से सुई लगवा रहे हैं। <laughs> ये तो बिल्कुल भी नहीं डर रहे हैं सुई से। <laughs> अरे पिंकी, लगवाएंगे क्यों नहीं, देख नहीं रही हो क्या कितना ज़्यादा चॉकलेट है, उसी के लालच में लगवा रही है सारे बच्चे सुई, और क्या। <laughs>
अरे वाह मुझे तो बिल्कुल भी दर्द नहीं हुआ। चलो चलो मैं जाती हूँ जल्दी से। अरे वाह कितना सारा चॉकलेट है। <laughs> चलो मैं खाती हूँ जल्दी जल्दी, बहुत ही मजा आएगा चॉकलेट खाने में। <laughs>
अरे ये क्या, भूखा चिंकी तो सारा चॉकलेट खा जाएगी। चलो चलो मैं भी जाके जल्दी से सुई लगवा लेती हूँ, नहीं तो सारा चॉकलेट खत्म हो जाएगा।
मैं आ रही हूँ डॉक्टर जी, मुझे भी सुई लगा दीजिए, ठीक है ना, मुझे भी बिल्कुल भी डर नहीं लगता है। ये लीजिए मेरा हाथ।
शाबाश स्वीटी, ये हुई ना बात, अब बिल्कुल भी मत डरना, आराम से बैठी रहो। अरे अरे डॉक्टर जी, आराम से लगाइए, आराम से, दर्द ना हो कहीं। आ आ अरे अरे <laughs> तो दर्द हो रहा है मुझे। अरे स्वीटी, थोड़ा सा दर्द तो होता ही है, इतने से कुछ भी नहीं होता है। अब जाके जल्दी से चॉकलेट खाओ, ठीक है ना।
अरे हाँ डॉक्टर लीजिए, आप एकदम सही कह रही हैं, मुझे तो अब बिल्कुल भी दर्द नहीं हो रहा है। चलो चलो मैं भी जाके जल्दी से चॉकलेट खाती हूँ।
चलो चलो मुनमुन, अब तुम जाओ, तुम्हारी बारी है, मुझे नहीं जाना है।
नहीं नहीं तुम जाओ, तुम्हारी बारी है, तुम जाओ। <laughs> मुझे नहीं जाना है। अरे लड़का भी ना, मुझे ही जाना पड़ेगा, लगता ही नहीं जाएगा।
अरे हाँ तुम एकदम सही कह रही हो, मैं सबसे लास्ट जाऊंगा। हाँ नहीं तो तुम जाओ जल्दी से।
अच्छा ठीक है मैं जाती हूँ। <laughs> मुझे तो सुई से बहुत ही डर लगता है, मैं क्या करूँ। चलो जाती हूँ, कर भी क्या सकती हूँ। डॉक्टर जी अब मुझे सुई लगा दीजिए।
हाँ ठीक है मुनमुन, जल्दी से आ जाओ। राहुल तुम भी आ जाओ, तुम्हें भी लगा देती हूँ सुई, बिल्कुल भी मत भागना, ठीक है ना, नहीं तो चॉकलेट नहीं मिलेगा तुम्हें। चलो लगभग मैंने सारे बच्चों को सुई लगा दिया। चलिए thank you आप सबका, आप सबकी वजह से सारे बच्चों ने सुई लगवा ली, बिल्कुल भी जिद नहीं किया है। और हाँ आप सारे बच्चों को चॉकलेट दे देना। चलो चलो नर्स अब चलते हैं, दूसरे गांव में चल के सुई लगाएंगे। अच्छा ठीक है डॉक्टर, आपका भी thank you, वैसे आपने बहुत ही अच्छा दिमाग लगाया। अरे हाँ तुम सही कह रही हो, बच्चों को चॉकलेट देके सुई लगाना तो बहुत ही आसान है। और फिर यहाँ पर सारे बच्चे मजे से चॉकलेट खा रहे होते हैं। अरे वाह तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। अरे हाँ तुम सही कह रही हो। दोस्तों अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.